Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज हम लोग सीखने वाले हैं कि dehydrohalogenation ये क्या टॉपिक है। तो इसको समझने के लिए पहले मैं आपको एक क्वेश्चन कराती हूँ, उससे आपको काफी इजीली समझ आ जाएगा। तो पहले क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन भी मैं आपको इसीलिए करा रही हूँ कि ये टॉपिक आपको क्लियर हो जाए, आपको इसको रटना ना पड़े, ठीक है। मान लीजिए आपको कोई इस टाइप का क्वेश्चन दे दे, यहाँ पर टेम्परेचर दे दे 60 डिग्री, ठीक है। अब यहाँ पर आपको प्रोडक्ट बताना है कि मेजर प्रोडक्ट क्या बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो अब इसमें सबसे पहले क्या होगा, यहाँ हमें दिख रहा कि हाई टेम्परेचर है, इट मीन्स elimination reaction तो यहाँ पर होना ही है। तो सबसे पहले मैकेनिज्म को समझते हैं। पहले भी मैंने आपको ये बोला हुआ है कि कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व करिएगा, कोई भी रिएक्शन बनाइएगा तो हमेशा मैकेनिज्म को फॉलो करके बनाइएगा। सबसे पहले यहाँ पर क्या होगा, Br हमारा बाहर निकलेगा। सबसे पहले Br माइनस हमारा बाहर निकल जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। तो प्रोडक्ट हमारा क्या बन गया, इस टाइप का, ठीक है। अब यहाँ से Br निकला है, यानी यहाँ पर बन गया है कार्बोकैटायन। इसकी डिग्री कितनी है, 2 डिग्री, क्योंकि अगल बगल में ये दो कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब मुझे डिग्री बताने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, आपने काफी इसको सीख रखा है। अब यहाँ पर आपको क्या चेक करना है कि क्या अगर शिफ्टिंग अगर हम करते हैं तो कोई यहाँ पर बेनिफिट होता है, ये हम इसको और स्टेबल बना सकते हैं क्या। तो यहाँ पर देखिए, अगर यहाँ से हमने हाइड्रोजन की शिफ्टिंग करा दी यहाँ पर, ठीक है, हाइड्राइड शिफ्ट करा दिया हमने, तो यहाँ पर आ जाएगा प्लस चार्ज, तो इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी, 3 डिग्री हो जाएगी, तो ये ज्यादा स्टेबल बन जाएगा। तो हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पर हम शिफ्टिंग करा देते हैं, यानी रीअरेंजमेंट। तो यहाँ पर हमने क्या करा दिया, रीअरेंजमेंट, 1,2 हाइड्राइड शिफ्ट। अब जब हमने शिफ्टिंग कराई तो क्या हुआ, यहाँ से हाइड्रोजन निकल कर यहाँ आ गया, तो इस पर इस वाले कार्बन पे आ गया हमारा प्लस चार्ज, तो हमारा प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, अब हमारा प्रोडक्ट बन गया इस टाइप का, यहाँ पर आ गया प्लस चार्ज, इसकी डिग्री हो गई 3 डिग्री, ठीक है। अब 3 डिग्री है, ये हमारा क्या है, अल्फा कार्बन, ये वाला अल्फा के अगल बगल वाले होते हैं बीटा कार्बन, इट मीन्स ये है हमारा बीटा कार्बन, ये है बीटा कार्बन और ये भी है बीटा कार्बन। अब ये दोनों तो सिमेट्रिकल हैं, तो या तो आप इसमें से हाइड्रोजन निकाल दीजिए, एलिमिनेट कर दीजिए, या इसमें से, इन दोनों में से किसी एक में से और एक इसमें से, यानी दो स्ट्रक्चर फिर यहाँ पर भी बन जाएंगे। तो अब यहाँ पर क्या होगा, अब यहाँ पर जो आपका बेस है वाटर, इसका यहाँ पर काम आएगा, H2O हमने लिया हुआ है ना, H2O अब यहाँ पर आएगा। तो अब क्या होगा, सबसे पहले अगर मान लीजिए हमने इसमें से निकाल दिया तो हमारा स्ट्रक्चर कैसा बन जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा हमारा डबल बॉन्ड, क्योंकि हमने यहाँ से क्या करा है, हाइड्रोजन एलिमिनेट करा है, हाइड्रोजन निकाला है यहाँ से हमने, तो यहाँ पर आ गया हमारा डबल बॉन्ड, ठीक है। प्लस एक और कौन सा स्ट्रक्चर बन सकता है, अब यहाँ से हमें निकालना है हाइड्रोजन, तो एक स्ट्रक्चर हमारा बन जाएगा कुछ इस टाइप का, यहाँ से हमने निकाल दिया हाइड्रोजन, तो ये हमारे दो स्ट्रक्चर बन गए। अब हमें बताना था कि मेजर प्रोडक्ट हमारा कौन सा बन रहा है, तो उसको निकालने के लिए मैंने आपको बताया था कि आप ये चेक कर सकते हैं कि कहाँ पर ज्यादा भीड़ है, कौन सा ज्यादा क्राउडेड है, ज्यादा सब्सटीट्यूटेड है, या फिर मोर अल्फा हाइड्रोजन किसके पास है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको ऑलरेडी दिख रहा है कि सब्सटीट्यूटेड है ज्यादा है इससे, तो ऑलरेडी आपको यहाँ क्लियर हो गया कि ये मेजर प्रोडक्ट बना रहा है, ठीक है। तो ये वाला हमारा देगा मेजर प्रोडक्ट। अगर अभी भी किसी को कोई डाउट आ रहा तो आप क्या कीजिए, सिंपली यहाँ पर कार्बन लगाकर चेक कर लीजिए, ठीक है। अल्फा हाइड्रोजन कैसे निकालते हैं, जो डबल बॉन्ड वाला कार्बन एटम है उसको छोड़ के उसके बगल वाले कार्बन एटम के पास कितने हाइड्रोजन होते हैं वो होता है हमारा अल्फा हाइड्रोजन। तो यहाँ पर देखिए इसकी एक वैलेंसी सेटिस्फाइड है तो हम क्या करेंगे, तीन हाइड्रोजन लगाएंगे। यहाँ पर भी एक सेटिस्फाइड हमने लगाया तीन हाइड्रोजन। यहाँ इस कार्बन की मैं बात करूं तो ये इसकी भी एक वैलेंसी कंप्लीटेड है तो हमने लगाया तीन हाइड्रोजन। तो टोटल इसके पास तीन तीन छह और तीन नौ, टोटल इसके पास नौ अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए अगर आप ये डबल बॉन्ड वाला छोड़ देते हैं कार्बन, तो इसके अलावा इसके अगल बगल में कौन कौन से कार्बन एटम हो जाएंगे, एक तो ये वाला हो जाएगा और एक ये वाला हो जाएगा, दो ही होंगे। तो ऑब्वियसली आपको पता पहले ही लग गया कि ये हमारा देगा माइनर प्रोडक्ट, क्योंकि इसके पास अल्फा हाइड्रोजन कम है, ये कम सब्सटीट्यूटेड है, ये ज्यादा सब्सटीट्यूटेड है। कई सारी चीजें हैं जिससे आप इजीली चेक कर सकते हैं। तो ये वाला प्रोडक्ट हमारा फाइनली दे रहा है मेजर प्रोडक्ट, यानी ये वाला आपको बनाना होगा अगर मेजर प्रोडक्ट पूछेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका इवन एलिमिनेशन, मतलब ये 60 डिग्री सेंटीग्रेड था ना यहाँ पे आपका टेम्परेचर जो था, इट मीन्स यहाँ पर हाई टेम्परेचर था तो यहाँ एलिमिनेशन रिएक्शन हुआ। लेकिन अगर मान लीजिए आपको कोई क्वेश्चन ऐसा दे दे कि वहां टेम्परेचर कम कर ले, पहले आप इसको कहीं पर नोट डाउन कर लीजिए फिर मैं समझा देती हूँ। इसको कहीं पर नोट डाउन कर लीजिए। अगर इसी सेम क्वेश्चन में क्या कर दे आपको, यहाँ पर टेम्परेचर चेंज कर दे, यहाँ कर दे टेन डिग्री या फिफ्टीन डिग्री, ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। टेन डिग्री अगर कर दिया इट मीन्स यहाँ पर क्या हो जाएगा अब हमारा एस एन वन रिएक्शन। तो एस एन वन जब होगा तो क्या होगा, एस एन वन होगा तो हमने लिया है यहाँ पर एच टू ओ, तो ओ एच माइनस आकर हमारा अटैक करेगा, ठीक है, मतलब ओ एच माइनस आकर अटैच हो जाएगा कहीं पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब एस एन वन का प्रोडक्ट बनेगा तो हमने यहाँ पे बनाया था ना, यहाँ पर थ्री डिग्री ये हमने बनाया था जो ज्यादा ज्यादा आपका स्टेबल है शिफ्टिंग वगैरह कराने के बाद, तो इस पर आकर आपका ओ एच माइनस अटैच हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, जैसे ये आपने बनाया था ये थ्री डिग्री, ये था आपका थ्री डिग्री। तो ये जो थ्री डिग्री वाला कार्बन एटम है इस पे आके आपका OH अटैच हो जाएगा। क्लियर है इतनी चीजें? तो ये वाला जो प्रोडक्ट बन जाएगा हमारा, ये होगा एस एन वन का प्रोडक्ट, और ये जो हमने बनाया है ना, ये है हमारा ई वन का प्रोडक्ट। तो ये डिफरेंस है दोनों के अंदर। जब हमने हाई टेम्परेचर दिया तो प्रोडक्ट बना ई वन का, ठीक है। जब हमने टेम्परेचर लो कर दिया तो प्रोडक्ट बना हमारा एस एन वन का। क्लियर है इतनी चीजें? अब इस टॉपिक को आपने अच्छे से अगर समझ लिया है तो ये आप इजीली बता सकते हैं। अब dehydrohalogenation, ये आपको एक टर्म मिलेगा बुक में, ये क्या चीज है? डी का मतलब क्या होता है? डी का मतलब होता है टू रिमूव, मतलब बाहर निकालना, ठीक है, किसी चीज को। हाइड्रो, हाइड्रो मतलब आपका, हाइड्रो मतलब क्या हुआ? हाइड्रोजन, और हेलोजिनेशन मतलब हेलोजन, ठीक है। इससे आप इस तरीके से समझिए, हाइड्रो मतलब ये हाइड्रोजन की बात कर रहा है, हेलोजिनेशन मतलब हेलोजन की बात कर रहा है। अब इस क्वेश्चन में देखिए हम लोग क्या करते थे, जो हमारा अल्फा कार्बन होता था उससे हम क्या करते थे, हेलोजन को बाहर निकालते थे, एलिमिनेट कराते थे, ठीक है। तो ये टर्म आया यहाँ से। हाइड्रोजन कहाँ से आ रहा है कि यहाँ पर हम जो बीटा कार्बन होता है, जैसे यहाँ पर हमने लिया था ना, ये जो हमारा बीटा कार्बन है, ठीक है, बीटा कार्बन से हमने क्या किया था कि हमने हाइड्रोजन को बाहर निकाला था, तो यहाँ से ये टर्म आ रहा है। बीटा से हमने निकाला हाइड्रोजन, यहाँ पे हमने बीटा कार्बन से निकाला था हाइड्रोजन, और अल्फा कार्बन से हमने निकाला था हेलोजन। तो बीटा से हाइड्रोजन और अल्फा से हेलोजन निकालने का ये जो पूरा प्रोसेस है उसको हम बोलते हैं dehydrohalogenation. मतलब वैसा प्रोसेस जिसमें हम क्या कर रहे हैं, हाइड्रोजन और हेलोजन को हम बाहर निकाल रहे हैं, तो वो है आपका dehydrohalogenation. ठीक है, चीजें आपको क्लियर हो रही है। आई होप आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट आ रहा है आपके मन में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.